नमस्कार दोस्तों, EXAM मित्र में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, AIIMS B.एससी नर्सिंग 2022 सेशन के लिए आपका एंट्रेंस एग्जामिनेशन 18 जून को कंडक्ट करवाया गया था। तो ऑफिशियल वेबसाइट पे आपका जो रिजल्ट है वो आपका जारी कर दिया गया है। रिजल्ट में आप यहाँ पे देख सकते हैं जो फर्स्ट राउंड या जो मॉक राउंड आपका होगा तो उसके लिए जो एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट है AIIMS B.एससी नर्सिंग के लिए, तो उसकी लिस्ट है वो आपकी जारी कर दी गई है। तो आप इस लिस्ट में अपने रोल नंबर हैं वो आप किस तरीके से चेक कर सकते हैं। बाकी इस लिस्ट में आपकी क्या अपडेट दी गई है सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। अगर हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, इससे कि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। दोस्तों, एम्स से रिलेटेड सारी अपडेट, चाहे पैरामेडिकल की हो, बीएससी नर्सिंग को, काउंसलिंग किस तरीके से पार्टिसिपेट करना है, कौन से डॉक्यूमेंट किस तरीके से अपलोड हो गए, सारी जानकारी आपको समय समय पर मिलती रहेगी। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपकी जो लिस्ट है वो जारी कर दी गई है। तो इस लिस्ट में जिन कैंडिडेट का नाम है वो केवल काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो ये आपकी मॉक राउंड होगा पहले, उसमें आपको एक तरीके से आप ये मान के चलिए कि आपको एक एग्जांपल के तौर पे चीज़ें समझाई जाएगी। उसके बाद में आपका जो फर्स्ट राउंड रियल राउंड होगा तो आपको मॉक राउंड में किस तरीके से पार्टिसिपेट करना है या फर्स्ट राउंड में, तो उसकी सारी प्रोसेस वो समय समय पर आपको समझा दी जाएगी। तो यहाँ पे जो ओवरऑल रैंक है वो आपकी जारी कर दी गई। यहाँ पे आपके रोल नंबर दिए गए हैं, कैटेगरी कौन सी है और ओवरऑल रैंक कितनी है और परसेंटेज आपके यहाँ पे शो कर दिए गए हैं। अब यहाँ पे आपके मार्क्स हैं वो शो नहीं किए गए हैं। तो जो फर्स्ट रैंक है ओवरऑल बात की जाए तो ये रोल नंबर हैं, इनके जो परसेंटेज बने हैं वो 92 परसेंटेज आपके इसमें जो एंट्रेंस एग्जामिनेशन है उसमें बने हैं। बाकी आप इसमें सर्च कर सकते हैं कि आपके, और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए दोस्तों कि आपकी कितनी रैंक आई है और कितनी परसेंटेज आपके इस जो लिस्ट में है आपकी बन पा रही है। तो इस लिस्ट में जो एलिजिबल कैंडिडेट की लिस्ट जारी की गई है उन सभी का यहाँ पे रोल नंबर मेंशन किया गया है। तो यहाँ पे अगर कट ऑफ की बात की जाए दोस्तों तो कट ऑफ आप ओवरऑल देख सकते हैं यूआर की यहाँ पे 1380 रैंक तक यहाँ पे इस लिस्ट में दिया गया। अब ये ज़रूरी नहीं है कि जिनका लिस्ट में नाम है तो सभी को सीट अलॉटमेंट होगा। सीट अलॉटमेंट इस लिस्ट में से भी जिनका अच्छा स्कोर होगा और जो कॉलेज प्रेफरेंस सही से फील करेंगे तो उस बेसिस पे ही आपको यहाँ पे सीट अलॉटमेंट होगा। ईडब्ल्यूएस में फिजिकल हैंडीकेप के लिए यहाँ पे नहीं दी गई है। ईडब्ल्यूएस की अगर बात की जाए तो तेरह सौ छिहत्तर है। ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर के लिए उन्नीस सौ सत्तासी रैंक तक इसमें रखा गया है और ओबीसी फिजिकल हैंडीकेप के लिए अगर बात की जाए तो पाँच सौ तैंतालीस तक रखा गया है। एससी के लिए और रैंक बात की गई दोस्तों यहाँ पे एससी के लिए यहाँ पे दो हज़ार सात सौ इकसठ है और एसटी के लिए दो हज़ार सात सौ पच्चीस रैंक तक यहाँ पे रखी गई है। तो ये ओवरऑल रैंक है आपकी कैटेगरी वाइज यहाँ पे आपकी कट ऑफ दी गई है। अब दोस्तों आपकी जो नेक्स्ट प्रोसेस रहने वाली है वो क्या रहेगी, तो वो रहने वाली है ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर और ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट जिन कैंडिडेट के पास में है तो उन्हें अपना सर्टिफिकेट वो अपलोड करना रहेगा। ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको जाना होगा, लॉगिन डिटेल्स फिल करनी रहेगी, उसका मैं सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा। तो उसकी डेट आपके लिए इंपॉर्टेंट है।
उनतीस से 2022 से पाँच सात 2022 के बीच में ही आप अपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड कर सकते हैं। अगर आपका इस लिस्ट में नाम है तो, अगर जिन कैंडिडेट का इस लिस्ट में नाम नहीं है तो उन्हें अपलोड करने की कोई आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पे उनतीस से 2022 से पाँच सात 2022 तक आप अपना जो ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर और ईडब्ल्यूएस, केवल इन्हीं दो कैटेगरी के लिए, बाकी एससी एसटी कैटेगरी के लिए अपलोड नहीं करना है। तो केवल दो कैटेगरी कैंडिडेट है, आपको अपना जो कैटेगरी सर्टिफिकेट है सेंट्रल का उसको स्कैन करके आपको अपलोड करना रहेगा। अब जो इसकी इशू डेट आपको मैंने ऑलरेडी आपको बता रखी है कि आपका इस डेट के बीच में वैलिडेशन है। इशू डेट आपकी इंपॉर्टेंट है, अगर ये डेट आपकी मेंशन है तो आप अपना, आपको जो रिजर्वेशन है उसका फ़ायदा मिल पाएगा। तो ये इशू डेट मैंने ऑलरेडी आपको डिटेल में बता रखी है। अब इसमें जो आपके इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों वो आपका यहाँ पे दिया गया इंपॉर्टेंट ये है कि आप अपनी जो चॉइस फील करेंगे तो वो चॉइस फील अपनी जो कॉलेज आपकी दी गई है सारे एम्स की, तो उनको आपको प्रायोरिटी में किसको रखना है किसको नहीं रखना आपकी अपनी रैंक के बेसिस पे। तो जो फर्स्ट राउंड में आप जो चॉइस फील करेंगे वही आपके सभी राउंड के लिए वही रहेगी, आप फिर उसको बाद में चेंज नहीं कर सकते। तो आप अपनी रैंक के अकॉर्डिंग आप चॉइस ज़रूर फील कर दीजिएगा। जैसे कि अगर आपकी एवरेज रैंक है तो आपको जैसे न्यू कॉलेज है उनको टॉप में रखना है, अगर आपकी अच्छी खासी रैंक है तो आप जो एम्स दिल्ली जैसे इंस्टीट्यूट उनको टॉप पर रख सकते हैं। तो आपको चॉइस इस तरीके से फील करनी है जिससे कि आपको ईजीली कॉलेज है वो फर्स्ट राउंड में ही अलॉट हो जाए। स्कोर और आपकी रैंक है वो आपकी यहाँ पे शो कर दी गई है, लेकिन अगर आप कॉलेज प्रेफरेंस सही से फिल नहीं करेंगे तो आपकी अच्छी रैंक आने के बावजूद भी आपको जो कॉलेज है वो अलॉट नहीं हो पाएगी। तो उसका मैं सेपरेट वीडियो प्रोवाइड करवा दूंगा कि किस तरीके से आपको नुकसान हो सकता है, कौन सी चीज़ें आपको पहले फिल करनी चाहिए, जो कॉलेज चॉइस है उसको किस तरीके से आपको प्रेफरेंस में डालना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर आपका जो रिजल्ट है वो जारी कर दिया गया है। जो क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं, मैंने आपको पहले बताया था, जो आपके क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं उनकी लिस्ट यहाँ पे जारी कर दी गई है। तो ये आप काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। I hope आपके लिए वीडियो यूजफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइए कि आपकी कौन सी रैंक आई है, कितने परसेंटेज आपके बने हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ में। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।